नमस्कार दोस्तों, क्या हालचाल सभी के? I hope सभी हेल्दी हैं, कंसिस्टेंटली प्रिपेयर कर रहे हैं। तो जैसे कि आप सभी को पता है, एक छोटा वीडियो मैंने आप लोगों के लिए अपलोड किया था दिन में regarding NIACL AO short notice. Newspaper में एक शॉर्ट नोटिस रिलीज किया गया जिसमें स्केल वन जिसे एओ कहते हैं उसकी भर्ती के रिगार्डिंग रिक्रूटमेंट निकाला गया है, जिसमें डिफरेंट डिफरेंट डिसिप्लिन के डिफरेंट स्ट्रीम्स की पोस्ट तो है ही, बट उसमें एक जर्नलिस्ट पोस्ट भी है जो किसी भी किसी भी स्ट्रीम से या एक जनरल स्ट्रीम से जो बच्चा है वो फॉर्म भर सकता है। मतलब बेसिकली आप लोगों के लिए यूजफुल। कितनी पोस्ट है? पोस्ट इन्होंने सिर्फ 120 ही निकाली है, बट अगर आप लोग इसमें इंटरेस्टेड हो तो पूरा वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। साथ ही साथ इसमें मैं ये भी बताऊंगा किन बच्चों को ये फॉर्म भरना चाहिए बिल्कुल आखिरी में और किन को इसके बारे में ज्यादा नहीं सोचना चाहिए। ठीक है जी, तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं eligibility की। देखिए, eligibility जो मैंने ली है वो ऑलरेडी notification में मेंशन्ड है। वो एज के रिगार्डिंग इन्होंने तारीख ली है 1 अगस्त 2023, जिसमें 21 से 30 साल बोला है। 21 और 30 इसमें दोनों इंक्लूडेड है। मिनिमम 21 इयर्स, मैक्सिमम 30 इयर्स। और जो डेट ऑफ कैलकुलेशन है, बेस डेट जो है वो 1 अगस्त ली गई है, 1 अगस्त 2023, तो इसका ध्यान रखिएगा। Then educational qualification के लिए भी यही डेट सेट होगी, वो सुन लीजिए क्या है, ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन। ये मैं किसके बारे में बात कर रहा हूं? जर्नलिस्ट पोस्ट के बारे में बात कर रहा हूं। बाकी IT वगैरह स्पेसिफिक भी जो स्पेशलिस्ट पोस्ट भी है वो भी निकली हुई है, वो अलग है, मैं सिर्फ जर्नलिस्ट की बात कर रहा हूं। किसी भी डिसिप्लिन में ग्रेजुएट हो विद 60% फॉर जनरल ईडब्ल्यूएस ओबीसी, इन तीनों कैटेगरी से अगर आप हैं तो 60% आपके ग्रेजुएशन में होने चाहिए। अगर आप एससी एसटी पीडब्ल्यूडी से हैं तो 55% से भी काम चल जाएगा, सीधा ग्रेजुएशन से काम नहीं बनेगा। मिनिमम इन्होंने परसेंटेज एक राइडर रखा है, वो क्लियर होना मस्ट है। लास्ट टाइम notification आया था 2021 में, उस टाइम स्पेशलिस्ट पोस्ट नहीं, सारी की सारी जर्नलिस्ट पोस्ट थी, 300 पोस्ट, 300 पोस्ट निकाली थी, इस बार 120 ही निकाली है। ठीक है जी, तो ये आपका eligibility का पूरा का पूरा सेटअप है। अब आगे बढ़ते नेक्स्ट अपने बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर का कि क्या क्या फेजेस रहेंगे, क्या क्या उनका exam pattern रहेगा सब। तो तीन फेजेस आपको NICL AO के अंदर मिलने वाले हैं। क्या है? सबसे पहले prelims phase one, mains phase two और तीसरा आपका इंटरव्यू। सबसे पहले प्री के बारे में बात कर लेते हैं। प्री का अपना स्टैंडर्ड बैंक एग्जाम वाला ही पैटर्न है। इंग्लिश रीजनिंग क्वांट्स तीस तीस बीस, पैंतीस पैंतीस बीस, पैंतीस पैंतीस बीस। बोलने का अर्थ इंडिविजुअल टाइम में बीस बीस मिनट का, इंग्लिश को तीस क्वेश्चन तीस मार्क्स, रीजनिंग क्वांट्स के पैंतीस पैंतीस। ठीक है जी, तो बड़ा ही स्टैंडर्ड जो बैंक एग्जाम का रहता है वही है। एग्जाम का लेवल क्या रहता है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। पिछले बार I think एक ही एक ही दिन में चार शिफ्ट में, तीन या चार शिफ्ट में एग्जाम हो गया था। और <clears throat> नेगेटिव मार्किंग, नेगेटिव मार्किंग देख लीजिएगा, वन फोर्थ नेगेटिव मार्किंग रहती है। ठीक है जी, और सेक्शनल कट ऑफ भी होती है। ओवरऑल कट ऑफ तो होती होती है, साथ ही साथ सेक्शनल कट ऑफ भी होती है इसके अंदर। तो देख लीजिएगा क्या कट ऑफ रही थी। जनरल की कट ऑफ थी 73.75, ईडब्ल्यूएस की 68.75, ओबीसी की 68.25, एससी की 64.5, एसटी की 58.75। अब सेक्शनल कट ऑफ भी देख लीजिएगा, इंग्लिश का 14.5, रीजनिंग का 6.5 और क्वांट्स का 7.25। तो आपको सीधा देख के समझ आ रहा है कि इंग्लिश बहुत ही डुएबल था, रीजनिंग भी ऐसा कोई खतरनाक नहीं था, कट ऑफ ऑल दो ऐसी है, बच्चों ने पता नहीं पढ़ाई की इतनी की थी, और क्वांट्स भी कोई बहुत ज्यादा इजी टू मॉडरेट, ठीक है, इजी टू मॉडरेट और इंग्लिश एक इजी एकदम, ठीक है। लेवल की बात करें तो किस लेवल पे प्रिपरेशन करने पे बात बन जाएगी, मेरा मानना है आरआरबी पीओ प्री लेवल पे अगर तैयारी करोगे तो कुछ करने की जरूरत नहीं। बस आरआरबी में ये है कि आपकी इंग्लिश नहीं आती, आरआरबी में ये है इंग्लिश नहीं आती, तो इंग्लिश अगर आप क्लर्क प्री लेवल पे भी निकाल रहे हो तो भी काम बन जाएगा, इजी आती है एकदम, ठीक है जी। तो आरआरबी पीओ प्री लेवल पे रीजनिंग क्वांट्स निकाल लो और IBPS clerk pre, SBI clerk pre level पे इंग्लिश की अगर बढ़िया उस लेवल पे तैयारी कर लो तो बहुत बढ़िया नंबर स्कोर कर जाओगे। अच्छा, अब यहां पर होता क्या है, कितने बच्चे क्लियर करते हैं, रफली जो आपकी वैकेंसीज है उसके पंद्रह गुना, फिफ्टीन टाइम्स, तो है ना, तो फिफ्टीन टाइम्स यहां पे टोटल वैकेंसीज के फिफ्टीन टाइम्स बच्चे क्लियर होंगे जो मेंस के लिए अब बैठेंगे, ठीक है। मेंस में अब क्या होगा ये थोड़ा सा समझ लो अच्छे से। मेंस का exam pattern देख लो एक बार फटाफट से। हाँ जी, तो मेंस का सबसे पहले exam pattern की बात करें तो पहले सब्जेक्ट देख लेते हैं, कितने सब्जेक्ट हैं, चार सब्जेक्ट हैं आपके, इंग्लिश, रीजनिंग, क्वांट्स, और इसमें अब जनरल अवेयरनेस भी जुड़ गया, प्री में थे तीनों, ये जनरल अवेयरनेस एक्स्ट्रा। पचास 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 क्वेश्चन, पचास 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 मार्क्स, सेक्शनल टाइम है। इंग्लिश, रीजनिंग, क्वांट्स के लिए चालीस मिनट है, जीए के लिए तीस मिनट है। टोटल आपका ढाई घंटे का पेपर होगा जिसमें 200 क्वेश्चन, 200 मार्क्स का टोटल वेटेज, ठीक है जी। क्लियर है कि नहीं क्लियर है? इसमें भी सेक्शनल कट ऑफ है, ओवरऑल कट ऑफ भी है, सेक्शनल कट ऑफ भी है। और ये जब इस ऑब्जेक्टिव टेस्ट का, इस मेंस वाले का, इतने पोर्शन का, इन चार सब सेक्शंस का जब आप ओवरऑल कट ऑफ और सेक्शनल कट ऑफ अगर क्लियर कर लोगे तो आपकी डिस्क्रिप्शन वाली जो डिस्क्रिप्टिव पेपर होता है, ऑनलाइन ही है ये भी, टाइपिंग करके अपने को जैसा करना रहता है बैंक में वैसे ही है, तो जाके आपकी डिस्क्रिप्टिव की कॉपी चेक होगी। ऊपर वाले कहीं पे भी सेक्शनल अगर क्लियर नहीं हुआ या कहीं पर ओवरऑल कट ऑफ नहीं हुआ तो डिस्क्रिप्टिव की वो कॉपी भी चेक नहीं करेंगे, ठीक है जी। तो ये क्लियर किया तो डिस्क्रिप्टिव की आपकी कॉपी चेक की जाएगी। डिस्क्रिप्टिव में क्या रहेंगे, दो क्वेश्चंस रहेंगे, एक ऐसे रहेगा और एक आपका लेटर रहेगा। ऐसे बीस नंबर का होगा, लेटर होगा आपका दस मार्क्स का, ठीक है जी। टोटल टाइम आपको दिया जाएगा तीस मिनट का, आधे घंटे का टाइम दिया जाएगा जिसमें आप बना लोगे, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं। अब इंपॉर्टेंट बात यह है कि डिस्क्रिप्टिव जो होगा वो आपका मेरिट लिस्ट में नहीं जुड़ने वाला, ये क्वालिफाइंग इन नेचर रहेगा। तो जो कट ऑफ बनेगी वो सिर्फ दो सौ मार्क्स की बनेगी, दो सौ तीस मार्क्स की नहीं बनेगी, दो सौ की बनेगी, क्योंकि because this one is qualifying in nature. और पिछले बार का एक सीक्रेट मैं आपको बता देता हूं, ज्यादातर बच्चे जो रह गए थे ना, ऐसे भी कई बच्चे थे जिनके ओवरऑल कट ऑफ क्लियर हो रही थी, बट आपके ये क्या बोलते हैं डिस्क्रिप्टिव का क्वालिफाइंग नहीं हो पाया। कितना था सर क्वालिफाइंग पिछली बार? जनरल का इसका क्वालिफाइंग था, यूआर का क्वालिफाइंग था 15 मार्क्स आउट ऑफ 30, मतलब ऑलमोस्ट 50% मार्क्स। तो कुछ बच्चे ऐसे थे 12 नंबर आ रहे हैं, 13 नंबर आ रहे हैं, 14 आ रहे हैं, 11 आ रहे हैं, पर ओवरऑल कट ऑफ क्लियर हो रही है, पर ये नहीं हो पा रहा, इसके कारण उनका गेम ओवर। ठीक है जी, कैंडिडेचर वहीं पर खत्म। तो ये इनका एक मिनिमम जो क्वालिफाइंग है वो क्लियर करना मस्ट रहता है। इसके नंबर नहीं जुड़ते, मेरिट में नंबर नहीं जुड़ते हैं, बट ये अगर क्लियर नहीं करोगे तो फिर कोई फायदा नहीं, उधर कितने भी नंबर लाते रहो। ठीक है जी, अब पिछली बार की कट ऑफ देख लेते हैं। आउट ऑफ 200 जैसे कि मैंने आपको बताया ये क्वालिफाइंग है। जनरल की गई थी 100.75 जो बहुत ज्यादा नहीं है। ईडब्ल्यूएस की गई थी 74.75, ओबीसी की गई थी 78, एससी की गई थी 71.75, एसटी की गई थी 70.75। हाँ जी, समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे, एक बार बता दीजिएगा। अच्छा, एक और चीज मैंने आपसे कहा था कि सेक्शनल कट ऑफ भी थी, तो क्या थी ये मैंने जनरल के लिए लिखी है, देख लीजिएगा। रीजनिंग का 13.75, इंग्लिश का देखिए कट ऑफ 24.5, इसका मतलब यहां पर भी इंग्लिश बहुत आसान आई है। ठीक है जी, जीए का कट ऑफ देखिए बड़ा डिफिकल्ट आया था, सबसे मुश्किल सेक्शन यही था 3.75, और क्वांट्स का कट ऑफ गया था 16। अब इसके पिछले बार के जो पेपर था उसका थोड़ा सा मैं आपको एक एनालिसिस भी दे देता हूं। इंग्लिश बहुत ईजी था, ज्यादातर मेरे को जो याद आ रहे हैं बच्चे 50 में से 40-40 क्वेश्चन निकाल पा रहे थे, 40 क्वेश्चन ऑन एन एवरेज। रीजनिंग की बात करें तो 25 प्लस तो निकाल ही रहे थे अगर आपने डिसेंट किया, और जो बच्चे थोड़ा अच्छे से पढ़ के गए थे वो 30 क्वेश्चंस तक बना पा रहे थे 40 मिनट में, 50 में से 30 तक बना पा रहे। क्वांट्स की बात करें तो ज्यादातर बच्चों का जो अटेम्प्ट था 20 से 25 के बीच में था, क्वांट्स थोड़ा सा थोड़ा सा ऐसा था, हल्का कैलकुलेटिव था। और जनरल अवेयरनेस की बात करें तो वो थोड़ा सा बच्चों के फंसा था, उसमें नंबर बच्चों के कमाए थे, बट बाकी तीनों सेक्शंस में ठीक ठीक नंबर, स्पेशली इंग्लिश में खूब नंबर ले आए थे, रीजनिंग में भी अगर आप अच्छे से करो तीस एक तक, और क्वांट्स में भी बीस इक्कीस नंबर ले आते हो तो बढ़िया नंबर थे। लेवल किस लेवल का था एग्जाम? मेरा मानना है कि अगर आप आरआरबी पीओ मेंस या आईबीपीएस क्लर्क मेंस तक भी, या RRB PO mains SBI clerk mains, इतने तक का लेवल की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, इस रेंज में कर लो तो मोर देन सफिशिएंट है, है ना, मोर देन सफिशिएंट है। चलिए जी, अब आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं अपने तीसरे फेज पे, फाइनल फेज पे, जो कि इंटरव्यू का है। तो फाइनल फिर आपका क्लियर होता है, मेरिट तैयार, मेरिट क्या आपकी जो सेक्शनल कट ऑफ्स हैं, जो आपके ओवरऑल कट ऑफ्स हैं, वो सब आप क्लियर करते हो, क्यूमुलेटिव वाली कट ऑफ सब क्लियर करके आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। इंटरव्यू और मेंस का वेटेज का रेशियो होता है 75-25 का। अब इसकी जो फाइनल कट ऑफ या फाइनल स्कोर कार्ड है वो मुझे कहीं पर भी नहीं मिल पाया, मैंने काफी ढूंढा। अगर किसी को भी पता हो या पहले टेस्ट दिया और उसको स्कोर कार्ड मिला हो बाद में, क्योंकि मिला भी है तो बहुत बाद में मिला है, मेरे को कहीं पर मिला नहीं। अगर आप लोगों को पता हो कि फाइनल कट ऑफ इसकी क्या गई है तो कमेंट सेक्शन में मेंशन जरूर करना। किसी बच्चे का मेरे को लगा कि ऑथेंटिक है और तो उसको मैं पिन भी कर दूंगा, ठीक है। तो फाइनल कट ऑफ का मेरे को आइडिया नहीं लग पाया, मैंने काफी ढूंढा, प्री और मेंस तक ही मेरे को मिल पाया था।
रेशियो जो रहेगा मेंस और इंटरव्यू का वो 75-25 रहेगा और इस तरीके से पूरा काम कंप्लीट हो जाता है। अब अपने बात करते हैं बाकी लास्ट टाइम के रिक्रूटमेंट की। लास्ट टाइम क्या हुआ था, 300 वैकेंसीज थी। जब लिस्ट निकाली गई तो उसमें से सिर्फ 203 बच्चों ने, रफली 200 बच्चों ने ज्वाइन किया था। तो उसके बाद उन्होंने दो कंटिजेंसी लिस्ट भी निकाली, मतलब एक तरह से वेट लिस्ट टाइप जो क्लियर की गई, दो कंटिजेंसी लिस्ट निकाली गई। उसके बाद भी 300 पूरा पूरा कंप्लीट नहीं हो पाया, कुछ वैकेंसीज फिर भी खाली रह गई थी। ठीक है जी, तो ये पिछली बार हुआ था। सैलरी का और मैं बता देता हूँ, सैलरी इसकी एसबीआई पीओ प्री के, एसबीआई पीओ प्री क्या बोल रहा है, एसबीआई पीओ के पार पे होती है, एकदम बराबर लेवल पे होती है। और टू बी एग्जैक्ट 86K के अराउंड रफली ग्रॉस रहता है, डिपेंडिंग ऑन कौन सी सिटी में आप। इन हैंड विद एचआरए, अगर आप एचआरए क्लेम कर रहे हो तो 71K बनता है, अगर एचआरए क्लेम ना करके लीज कंपनसेशन ले रहे हो तो 65K मिलता है और साथ में लीज कंपनसेशन। अब ये लीज कंपनसेशन कितना रहता है जनरली डिपेंडिंग ऑन कि कहां पर मेट्रो पे हो तो, तो बहुत अच्छा मिल जाता है, 30 से पैंतीस, पैंतीस हजार तक मिलता है। बट नॉन मेट्रो में ज्यादातर की पोस्टिंग होती है तो उसमें भी अपनी category city A, city B, city C करके रहती है। तो आप रफली आप लगा सकते हो 12 से 13 हजार के अराउंड तो आपको मिलता ही है। ट्वेल्व टू थर्टीन थाउजेंड इसमें अगर आप ऐड कर दोगे तो रफली 80,000 के अराउंड आपका लीज कंपनसेशन के साथ पूरा पूरा बनता है। अब इसके अंदर कई चीजें हैं, कई अलाउंसेज हैं। तो और सबसे इंपॉर्टेंट जो बात मुझे niacl ao की लगती है वो है इनका जो वर्क प्रोफाइल और जो सोशल लाइफ है उसके बीच में इंसान बड़े आराम से बैलेंस बना सकता है। वर्किंग जो आवर्स होते हैं ऐसे नहीं कि 10 बजे गए हैं तो पता नहीं कब आ रहे हैं, पता नहीं 10 बजे गए हैं पौने छह साढ़े पांच बजे तक आप फ्री हो जाते हो, प्रॉपर आपको टाइम मिलता है। सैटरडे सारे के सारे ऑफ हैं आपके, ऐसे नहीं सेकंड और फोर्थ ये सारे के सारे ऑफ है। ठीक है जी। आ, जो पोस्टिंग मिलती है जनरली अच्छी जगहों पर पोस्टिंग मिलती है, लंबे समय तक पोस्टिंग मिलती है। ठीक है, प्रमोशनल स्ट्रक्चर मैंने जिनसे पूछा था वो अभी इतने ज्यादा क्लियर नहीं थे, क्योंकि मैंने ये वीडियो बनाने से पहले आ, <clears throat> मेरे कुछ प्रीवियस स्टूडेंट से बात वगैरह की थी, तो उन्होंने जो जो मेरे को बताया वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। प्रमोशनल स्ट्रक्चर उन्होंने बताया हर साल हर थ्री टू फोर ईयर्स में ऑप्शन निकल के आता है प्रमोशन का, अपॉर्चुनिटी निकल के आती है, डिपेंडिंग ऑन कि क्या अवेलेबिलिटी है, क्या वैकेंसीज खुली हैं, उस हिसाब से थ्री टू फोर ईयर्स में बैठता है। अब काफी बच्चे ये भी सोच के परेशान है कि सर इंश्योरेंस सेक्टर का भी प्राइवेटाइजेशन का, niacl का जो नाम है वो हटा दिया है प्राइवेटाइजेशन के लिफ्ट लिस्ट वगैरह से, उसका नाम अब नहीं रखा जा रहा। बॉन्ड की अगर बात करें, दो साल का बॉन्ड है, बॉन्ड थोड़ा सा हैवी है इनका, एग्जैक्टली मेरे को अमाउंट नहीं पता पर थोड़ा सा हैवी है। बट जॉब ऐसा है कि यार आपको बॉन्ड की टेंशन ही नहीं लेनी भाई, आप ये जॉब छोड़ोगे ही नहीं। बैंक वाले जॉब से तो बहुत ज्यादा बेटर जॉब है, बहुत ज्यादा बेटर है यार। इंश्योरेंस सेक्टर में जो बच्चा चला गया वो निहाल हो जाता है, वो वो अपने कलीग से या कलीग्स तो क्या बोलूं, अपने फ्रेंड सर्कल में बाकी बैंक्स वाले होते हैं, साथ पढ़े हुए लोग होते हैं, इस तरीके से मिलते हैं, तो वो दोनों में आपको कॉन्ट्रास्ट मिलेगा इतना कि एक बैंक में काम कर रहा है और एक इंश्योरेंस सेक्टर में काम कर रहा है, दोनों में दिन रात का अंतर है यार। मस्त रहता है इंश्योरेंस सेक्टर वाला बंदा, ऐसे नहीं कि इनसे काम नहीं करवाते, उल्टा न्यू इंडिया एश्योरेंस या NIACL का जो है, अब इनका जो स्ट्रक्चर है वो परफॉर्मेंस बेस्ड इंडेक्स पे चला गया। मतलब आपके परफॉर्मेंस के हिसाब से आपको आगे वेज रिवीजन जब लगेगा ना इनका, तो उसका जो बेसिस होगा वो परफॉर्मेंस रहने वाला है, जो बड़ी अच्छी चीज है। ये एक तरह से सिक्योरिटी तो दे ही रहा है सरकार वाली, एक अच्छी आपको पे भी दे रहा है, बट साथ साथ में मोटिवेट भी कर रहा है कि काम करो भाई, बस आके टिका के बैठना नहीं है, काम भी करना है। तो उसके लिए भी स्टेप्स ले रहा है, उसके लिए भी स्ट्रैटेजीज हैं, उसके लिए भी अलग अलग मेजरमेंट्स लिए जा रहे हैं, जो बड़ी अच्छी चीज है, है ना। तो एक बहुत ही अच्छा जॉब है यार, अच्छा पे है, ऊपर से वर्क प्रोफाइल बड़ा अच्छा है, जॉब प्रोफाइल बड़ा अच्छा है, आ, साथ ही साथ समय मिलता है आपकी सोशल लाइफ के लिए, आपकी फैमिली के लिए, पोस्टिंग भी डिसेंट जगहों पर होती है, आ, और साथ साथ में आपका मन है कि यार कुछ और मेरे को आगे और बेहतर करना है अपनी लाइफ में, और चीजों के लिए प्रिपेयर करना है, तो उसका भी समय आप निकाल सकते हो, थोड़ी मेहनती हो तो, ठीक है। अब किन लोगों को ये फॉर्म भरना चाहिए और किन को नहीं भरना चाहिए, क्योंकि वैकेंसी सिर्फ 120 ही होने वाली है, तो कंपटीशन बहुत कट थ्रोट रहेगा। बच्चों का जो अवेयरनेस है रिगार्डिंग इंश्योरेंस सेक्टर टेन फोल्ड्स बढ़ चुका है, क्योंकि काफी लोग जो वर्क कर चुके हैं इन बैंक में भी, इंश्योरेंस में भी, तो क्लियरली अब ये इंफॉर्मेशन स्प्रेड हो चुकी है पूरी तरीके से इंश्योरेंस सेक्टर में जॉब करना कितना ज्यादा कितना ज्यादा बेहतर रहता है in comparison to a banking sector job, ठीक है। तो ये तो सबको पता ही होगा, बट सिर्फ लिमिटेड वैकेंसीज है, 120 वैकेंसीज बहुत कम होती है। तो मैं उन्हीं बच्चों को कहूंगा जिनको अपनी प्रिपरेशन पे बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस है, मतलब इन टर्न जिनको पक्का पता है कि सर इस साल हम ɪʙᴘs पीओ या एसबीआई पीओ या आरआरबी पीओ इस तरह के जॉब्स हम निकालेंगे सर जरूर, उस तरह के आप मार्क्स स्कोर कर पा रहे हो 90 प्लस परसेंटाइल रेगुलर बेसिस पे प्री में, मेंस में भी आप डिसेंट कर पा रहे हो ऑलरेडी, उन्हीं बच्चों को भरना चाहिए। जिनको ऐसा लगता है कि नहीं सर अभी तो हम बैंकिंग वगैरह है, तो उनको भरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज्यादा कट थ्रोट रहने वाला है। हाँ, एक्सपीरियंस के पर्पज से अगर आप भरना चाहते हो तो वो डिफरेंट है, बट अगर आप उस लेवल पे नहीं हो जिस लेवल की मैं बात कर रहा हूँ, 90 प्लस परसेंटाइल, 90 के अराउंड की एक्यूरेसी, उस लेवल पे नहीं हो तो ये फॉर्म आपके लिए नहीं है। और उन लोगों के लिए भी नहीं जो फाइनेंशियली चुन चुन के फॉर्म भरते हैं कि सर इतनी लिमिटेड बजट रहता है हमारे पास, तो उनको भी ये भरने की जरूरत नहीं है, ठीक है जी। अब जाने से पहले सभी के लिए रिमाइंडर है, आ, मैंने पहले भी बताया था, बेबी सब्सक्रिप्शन थर्टी फर्स्ट जुलाई को खत्म हो जाएगा, मतलब थर्टी फर्स्ट जुलाई के बाद आप बेबी सब्सक्रिप्शन परचेस नहीं कर पाओगे। कल ही मुझे टीम ने बताया है कि थर्टी फर्स्ट जुलाई तक ही बेबी सब्सक्रिप्शन का परचेस ऑन रहेगा, उसके बाद बेबी सब्सक्रिप्शन आप नहीं कर, खरीद पाएंगे। जिनको नहीं पता, बेबी सब्सक्रिप्शन सिक्स मंथ का हमारा पेड सब्सक्रिप्शन है, अभी जाके परचेस करें यूजिंग द कोड VT20। मैं आपको बता भी देता हूँ, VT20 कोड लगा देना, इस पे ट्वेंटी परसेंट आपको बढ़िया ऑफ भी मिल जाएगा। और अभी जाके बेबी सब्सक्रिप्शन अपना परचेस करो, वहां पर मेंस की इतनी तगड़ी तरीके से तैयारी की गई है, इतना सारा कंटेंट है, इतने सारे डिटेल्ड कोर्सेज है, मजा आ जाएगा आप लोगों को, ठीक है जी। Now that's all for today session. Radhe Radhe, Radhe Radhe.